नमस्ति फ्रेंट मेरा कुकिंग चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो लीजिए एक डम हेल्दी जटपट बनने वाली रेसिपी फिर से आ गई हैं लेकर हम तो चलिए आज हम बनाएंगे दो दालों से खिचुडी तो हमने दाल ले लिए ये मसूर दाल ले हैं और ये 40-गयाम हमारे चावाल ہیں और हमने जो समाल लिया है हम यह मुफली डालेगे ये कच्छी मुफली के दाने हैं और हमने यह आलू ले लिया है एक मीडियम साइच का इसको भी काट करके डालेंगे और यह जो तड़का का समान है तो चलिए जली फटण फट शुरू क करते हैं हमने गैस पर कढ़ाई बिठा दी है आभी हमने कढ़ाई में कुछ भी नहीं डाला है कढ़ाई को थोड़ा सा गरम करेंगे और जो हमारी ये दाल है ना डाल को इसी तरीके से बिना तेल डाले हुए इसको रोष्ट करेंगे तो चलिए दौनों दालों को थोड़ा सा लोष्ट करेंगे ये रोष्ट करने से क्या है ना बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी खुषबू आती है खिचुरी में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनती है तो चलिए हम इसी तरीके से एक जो मिनुट इसको रोष्ट कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंट आप देख पा रहे होंगे हमारी दाल अच्छे से बुन गई है तो अभी हम इसको निकाल लेंगे और हम कढ़ाई में नहीं बनाएंगे खिजडी को कुकर में बनाएंगे जटकट बनेगी देखिए बहुत ही अच्छी खुसबुआने लग गहा है हमारी डाल से तो अभी हम हम गेस पे कुकर भिठा दिया है अभी हमारा कुकर भी गरम हो गया है अभी हम इसमें डाल देते हैं तेल तेल हमारा गरम हो गया है अच्छे से अभी हमने जो तड़का के लिए मसाले हो लिए हैं खड़े मसाले हो दिखा देते हैं थोड़े से जीरे दो हरी लाइजी एक तुकड़ा बिल्कुल छोटा डाल चीनी का दो लॉंग एक तेज पत्ता और तीन चार लाल मेज तो इनको डा जालेंगे इस तरह के से और जो मैंने प्याज काटके रखी ती उसको भी डाल देते हैं आरे में इसको भी डाल देंगे कि अगर तेज़ी बहुत ही जल्दी घटपड बनकर तैयार हो जाती है अगर पैमिना हो जल्दवाजी हो तो जल्दी से फटा-फट करके जल्दी से खिच्री बनाएए और खाएए कभी विखा सकते हैं लुखयत को भीखा सकते हैं रात को भीखा सकते हैं डिनर में तो हमारा प्याज हल्का ब्राउन हो गया है अभी हमने अध्रक लशन का पेस्ट लिया है एक चमस इसको भी डाल देंगे प्याज अध्रक लशन अच्छे से फ्राई कर लेंगे भून लेंगे प्याज का अध्रक लशन का कच्चापन निकल जाएगा तो इसमें हम नुफली के दाने डालेंगे निकली के दाने हमने इसमें प्याज पर डाल देंगे वहीं सक्चचापन निकल जाएगा उनका थोड़ा सा भून भी जाएगे इनके साथ में बहुत यह सा तेस्ट आएगा अध्रक लशन के दाने भी डाल देते हैं इने भी अच्छे से बूल लेते हैं लशन के दाने अच्छे से भून गए हैं देखिए कि इस बूल गए है तो जो मैंने अलू लिया था एक मेडियम साइट का उसको अच्छे से कट करके अभी पाली में रखा हूं अभी इसको भी डाल देते हैं बढ़ा देए ने आप चाहे तो बोडी दे सकते हैं कोई इसी भी चब्जी दे सकते हैं जो आपको पसंगे आली को भी अच्छे से थोड़ा से भून देंगे हलका के नमद दाव लेंगे आगा चमा आलू हमारे थोड़े से सब्ट हो जाएंगे अलू हमारे बहुत अच्छे से भून गए तो आभी हमने डाल को भी दो तीन पानी से बहुत अच्छे से दोल लिआ है इसको भी डाल देंगे जितना चावाल लें उतना डाल लें बहुत ज़्यादा तेशी किसरी बलती हो चावाल भी डोली हो मैंने इसको भी डाल देते हैं लोनों को अच्छे से मिला लेंगे हाप चमाश हल्दी डाल देंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए फ्रेंट हमारा अच्छे से खिचरी भून गया है बिलकुल अच्छे से भूनाई हो गई है इसकी तो फ्रेंट मेरी इस ट्रीट को आप भी पॉलो करिएगा बहुत ही जादा टेश्टी बनती है अगर बच्छे खिचरी खाना पसंद नहीं करते तो इसी तरीके से सब्जियां भी बच्छे कोई कोई नहीं खाता है इस तरीके से बनाईएगा बहुत ही जादा हेल्डी भी होती है बच्छे भी खाएंगे आपका भी हर दिन मन करेगा बहुत ही जादा टेश्टी होते है तो चलिए हमारी खिचरी भून गई है अभी हम इसमें दे देते हैं पानी आपक्रों तो चलिए प्रेंट हमने इसमें अप्षे से पानी डाल दिया यह देखिए अपना हिसाफ से डालीएगा अभी हम इसका डखन लगा देते हैं डखकन लगा दिया अभी हमें इसमें दो सीटी लगाएंगे देखिए फ्रेंट हमारी सीटी भी खुल गई है अभी हमें इसको खोल कर देखिए वाओ कितनी अच्छी वनी हमारी किचली एक्दम परफेक्ट है यह देखिए हमारे आलू भी गले नहीं देखिए दिख रहे हैं सारे आलू एक लिकर के दिख रहे हैं यह देखिए तो हम दे देंगे आधी चमच गीर और आधी चमच गरम मसाला इनको अच्छे से मिला देंगे कि देखिए इतने अच्छे से बने हमारे किच्डी एक दम हेल्डी तो लीजी फ्रेंट अब हम इसको उता लेते हैं तो मैं आप सब करके दिखा रहे हैं आपको हमारी हेल्डी पॉस्टिक एक दम घर्मा घरम किच्डी बनकर तैयार है तो चलिए आपने साथ भी कर दिये तो चलिए आप भी एंजोई करिए डिनर लांच जब भी माजी जल्द जाट पड़ बनाए और खाए तब तक के लिए वाय वाय टेक है हैं